हेलो दोस्तों, मैं आज आपको रेलवे के कर्मचारियों को मिलने वाली सुविधाएं और फायदे, कौन कौन सी आपको सुविधा मिलने वाली हैं उसके बारे में बताने वाला हूं। और जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए हम लेकर के चलते हैं। सबसे पहली चीज़, हर एक कर्मचारी को अपनी सैलरी से बहुत प्यार होता है। तो आपको मैं बता दूं कि इसमें आपकी सैलरी में हर साल इंक्रीमेंट होता है। जी हाँ, साल में अगर आपकी joining जनवरी से पहले है तो आपका इंक्रीमेंट जो है जनवरी को लग जाता है, और जनवरी के बाद अगर आपकी joining है तो एक जुलाई को आपका इंक्रीमेंट लगता है। ठीक है। और दूसरी चीज़, आप आप बोलोगे कि महंगाई बहुत बढ़ रही है, तो उसके लिए भी आपका महंगाई भत्ता दिया जाता है, जिसे हम डी ए डी ए बात डी ए बोलते हैं। ठीक है। तो ये साल में दो बार बढ़ाया जाता है, कब? एक जनवरी में और एक जुलाई में। इसमें जो मिनिमम और मैक्सिमम जो लिमिट होती है दो परसेंट और चार परसेंट। पिछली बार अड़तीस परसेंट से बढ़ाकर बयालीस परसेंट किया गया, जो कि जनवरी से लागू, जनवरी दो हज़ार तेईस से लागू कर दिया गया है। अब आने वाली जुलाई से कितने परसेंट बढ़ाता है ये सरकार के ऊपर निर्णय होता है। रेलवे में नाइट ड्यूटी भी लगाई जाती है, तो उसके लिए भी आपको एक्स्ट्रा अलाउंस दिया जाता है। वो आपकी बेसिक पे के आधार पर होता है। आप मिनिमम ग्रुप डी की बात अगर आप कर लें तो एक यूनिट का वन सिक्सटी रुपीज़ के करीब बनता है। अगर आप एक नाइट अगर यूज़ करते हैं या काम करते हैं तो वन सिक्सटी के करीब आपको वहाँ पर पेमेंट मिलेगा। अब बात कर लेते हैं ट्रेवलिंग अलाउंस की, टी ए की। ठीक है। अगर आपकी ड्यूटी किसी स्टेशन पर चल रही है, वहाँ से आठ किलोमीटर दूर अगर आपको भेजा जाता है, आठ किलोमीटर के दायरे से आगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको लेवल वन से लेकर लेवल फाइव वाले कर्मचारियों को पाँच सौ मैक्सिमम मैक्सिमम पाँच सौ आपको ट्रेवलिंग अलाउंस मिलता है। सिक्स से आठ लेवल तक वालों को आठ सौ रुपये और नौ से ग्यारह वालों को नाइन हंड्रेड, ऐसे ही बढ़ता जाता है। जैसे लेवल बढ़ता जाएगा वैसे ही ट्रेवलिंग अलाउंस का बहु भी बढ़ता जाता है। लेकिन इसमें कुछ कंडीशन होती है। अगर आपकी ड्यूटी बाहर आठ किलोमीटर से ज़्यादा लगा रहे हैं और वहाँ पर आपको छः घंटे से कम का काम है तो आपको सिर्फ आपके टी ए का थर्टी परसेंट मिलता है। अगर छः घंटे से ज़्यादा हो, बारह घंटे से कम है तो आपको सेवेंटी परसेंट मिलेगा, और अगर बारह घंटे से ज़्यादा अगर आपका काम है तो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट आपको दिया जाता है। आगे इसमें बात पास एंड पी टी ओ की सबसे अच्छी सुविधा है रेलवे द्वारा दी जाने वाली कि आपको वन सेट, अगर ग्रुप डी की बात करें, अलग अलग लेवल पे अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग सुविधाएं मिलती हैं। तो हम ग्रुप डी के लेवल की वन की बात कर लेते हैं तो एक सेट एक सेट एक सेट में आपको थर्ड ए सी का ट्रेवल का पास मिलता है। ठीक है, इसमें आप पूरा थर्ड ए सी का एक बार आप फ्री में जा सकते हैं। और चार सेट पी टी ओ के, पी टी ओ के मतलब कि आप यहाँ पर आपको वन थर्ड चार्ज पे करना रहता है, मतलब चार बार आप आ सकते हैं और चार बार आप जा सकते हैं, तो उसमें आपका वन थर्ड किराया इसमें लगता है, है ना। इसमें आप स्लीपर आराम से बुक कर सकते हैं। ए सी में थोड़ा कम डिस्काउंट मिलता है।
तो ए सी थोड़ा सा महंगा पड़ जाता है आपको। यहाँ पर आप छठवें सुविधा की बात कर लें, मेडिकल फैसिलिटी। मेडिकल फैसिलिटी तो आपको उसमें आप उम्मीद कार्ड बनेगा तो वहाँ पर आप जाके आपके पूरा जो भी स्वास्थ्य का जो भी चीज़ें हैं आप पूरा फ्री में इलाज करवा सकते हैं, ठीक है। सातवीं बात कर लेते हैं C A C E A child education allowance की। तो इसमें बहुत ही अच्छी बात है कि आपको अपने खर्चे पर नहीं, रेल सरकार आपको एक बच्चे का सत्ताईस हज़ार रुपये साल का देती है, वो भी जब बच्चा अठारह साल का हो जाता है जब तक आपको सत्ताईस हज़ार सत्ताईस हज़ार रुपये पर साल देगी और दो बच्चों का चौवन हज़ार रुपये टोटल यहाँ पर देती है। अगर आपको कोई दिव्यांग बच्चा होता है तो उसके लिए चौवन हज़ार रुपये यहाँ पर दिए जाते हैं। मतलब बच्चों को पढ़ाने के लिए सबसे अच्छी फैसिलिटी रेलवे के कर्मचारियों को ये देती है और कोई भी इसके अंतर्गत कोई भी और अदर डिपार्टमेंट इस ये सुविधा नहीं देता है। अब आठवीं सुविधा की हम बात कर लेते हैं। देखो, बच्चों को पढ़ाने के लिए कम से कम बच्चे पैदा तो करने पड़ेंगे, तो उसके लिए आपको जब बच्चा पैदा होता है तो मेल लोगों के लिए पैटर्निटी की लीव मिलती है पंद्रह दिनों की, पंद्रह दिनों की यहाँ पर मिलेगी। और कोई महिला है तो उसके लिए मैटरनिटी लीव छः मंथ की मिल जाती है। तो ये भी सुविधा आपको वहाँ पर रेलवे के अंतर्गत आपके मिलने वाली है। और अगर बात करें लीव की, तो टोटल आपको पता ही है लीव के बारे में पूरा फुल डिटेल में आपको वीडियो बनाने वाला हूँ, वो भी देख लीजिएगा। और टोटल दस सी एल आपको मिलती है कैजुअल लीव, ठीक है। तीस आपको एल ए पी मिलती है, बीस आपको एल एच ए पी मिलती है जो टेन सिक के बराबर होती है, हाफ लीव होती है, ठीक है। और ट्वेल्व नेशनल हॉलीडेज होते हैं और वीक ऑफ आपके अलग ही होते हैं। मतलब लीव्स भी बहुत सारी आपको मिलने वाली है, छुट्टी भी बहुत सारी मिलने वाली है। रेलवे की अगर आपकी जॉब लगती है तो आप प्लीज़ ज्वाइन करिए और लीव का फ़ायदा भी उठाइए। बहुत सारी सुविधाएं हैं, मतलब आप बहुत हैप्पी लाइफ यहाँ पर जी सकते हैं। और जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और रेलवे की सारी फुल इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। Thank you.